दोस्तों, जब से मार्केट में K G F chapter two आई है तब से लोगों के मन में एक सवाल पनप रहा है कि आखिर सोना निकलता कैसे और हम तक कैसे आता है। तो चलिए जानते हैं। सोना निकालने के लिए सबसे पहले एक ऐसी जगह ढूंढी जाती है जिसकी ज़मीन में अच्छा खासा सोना मौजूद है। इसके बाद उस जगह पर डायनामाइट लगा दिया जाता है और फिर एक तगड़ा ब्लास्ट होता है जिसे ज़मीन के अंदर मौजूद पत्थर और अयस्क इधर उधर टूटकर बिखर जाते हैं। इसके बाद इन पत्थरों और अयस्कों को इकट्ठा करके फैक्ट्री में ले जाया जाता है, जहाँ इसे अच्छी तरह से पीस दिया जाता है। पत्थरों और अयस्कों को पीसने के इस प्रोसेस को मशीन द्वारा किया जाता है, लेकिन इसके बावजूद इसमें लगभग चार से पाँच घंटे लग जाते हैं। इसके बाद कई केमिकल रिएक्शन की मदद से पीसे हुए मलबे के अंदर से सोना अलग कर लिया जाता है। अब मलबे के अंदर से जो सोना मिलता है उसे पिघला दिया जाता है और फिर उसे जैसा आकार देना है उस आकार के बॉक्स में डाल दिया जाता है। गोल्ड को ढूंढने, निकालने, उसे प्योर करने, उसमें बदलने के प्रोसेस में बहुत पैसा और समय लगता है और गोल्ड मिलता भी बहुत कम है, जिस वजह से सोने की कीमत आसमान छू जाती है। लेकिन वैज्ञानिकों का मानना है कि समुद्र के अंदर बेहिसाब सोना मौजूद है, लेकिन अभी ऐसी कोई तकनीक नहीं आई कि कम कीमत में सोने को समुद्र से बाहर निकाला जा सके।